आज कल हमाने घर में अक्सर भिंडी की सब्जी बन जा रही थी तो खाते खाते सभी बोर हो गये थे वही सेम टेस्ट वही चीज इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ने इस भिंडी को थोड़ा इंट्रेस्टिंग बनाया जाए तो मैंने इसमें स्पेसल तड़का लगाया और सर्प से शेयर किया जाए ताकि आप भी नॉर्मल भिंडी को स्पेसल बना सकें ये रेसिपी मेरी फैमिली को बहुत ही पसंद आई आई होब आपको भी जरूर पसंद आएगी तो चलिए शुरू करते हैं इसके लिए हमें चाहिए आधा किलो भिंडी जिसे हम अच्छे से धो कर रख लेंगे एक बड़ा सिम्ला मिर्च दो मीडियम साइज के प्याज दस से बारा कलियां लहसुन की तीन हरी मिर्च नमा स्वादानुसार अब भिंडी को धोने के बाद इस तरह से उपर और नीचे कापाट काट के हटा देंगे और दो हिस्सों में काट लेंगे फिर इसे बीच से थोड़ा सा कट लगा कर इसे चेक कर लेंगे ताकि अंदर कीडा ना हो और सारी भिंडी को हम इसी तरह से काट लेंगे हमें भिंडी को बहुत छोटा छोटा नहीं काटता है बस एक भिंडी में दो तुक्रे बनाना है और बीच से थोड़ा सा कट लगा के चेक करते हुए हम सारी भिंडी को काट लेंगे इस तरह से देखें ये बीच में दिख भी जाएगा अब इसी तरह से हमें सारी भिंडी को काट लेना है ये देखें यहाँ पर मैंने सारी भिंडी को काट कर रख लिया है अब हम प्यास को चार टुक्रों में काट लेंगे हमें प्यास को चोटा चोटा नहीं काटना है हमें बस मोटा ही इसे रखना है इस तरह से हम चार टुक्रों में काट लिए और फिर इसे आधा काट लेंगे इस तरह से हम काट लेंगे इसे अब प्यास के हर पार्ट को हम हाँक से अलग कर देंगे ये देखे, ये मैं करके दिखा रही हूँ, इस तरह से सारे पाट को अलग कर देंगे इसी तरह से दोनों प्याज को काट के रख लेंगे और उसके हर हिसे को निकाल भी देंगे हम हाथ से अब हम सिमला मिच को भी काट लेंगे इसे भी हमें बड़े टुकडों में ही काटना है, छोटे टुकडों में नहीं काटना है ये देखे, यहाँ पर इस तरह से हम बड़े टुकडों में इसे काट लेंगे इतने बड़े टुके हम सिमला मिच की पूरा काट लेंगे अब एक कढ़ाई गरम करेंगे और इसमें दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे मैंने यहां सरसो का तेल डाला है आप चाहें तो रिफाइंड ओल भी यूज़ कर सकते हैं अब तेल गरम होने के बाद इसमें मैंने लहसुन के छोटे चुटे टुकड़े कर लिये थे और उसे अब इसमें डाल देंगे और इसके बाद हरी मीच को भी बीच से मैंने दो टुकड़े में काट लिया था उसे भी इसमें डाल देंगे थोड़ा सा मिक्स करने के बाद अब मैंने जो प्यास काटा है बड़े टुक्रो में उसे भी इसमें हम डाल देंगे इसे मिक्स कर लेते हैं हम थोड़ा अब इसमें हम कटी हुई भिंडी डाल देंगे और इसे हमें ढख कर नहीं पकाना है मीडियम आज़ पर बगए ढखे ही पकाना है क्योंकि भिंडी थोड़ा लसीला होता है अगर ढख देंगे तो ये थोड़ा जादा लसीला हो जाएगा जिससे भिंडी सारी तूट भी सकती है इसलिए हमें अभी ढखना नहीं है और बहुत कम आज पे धीमी आज पे भी नहीं पकाना है इसे बगए ढखे मीडियम आज पे हमें चलाते हुए इसे भुन लेना है और नमक भी हम भिंडी में बाद में ही डालेंगे क्योंकि नमक भी पहले डाल देंगे तो भिंडी तूटने लगती है ये देखिए इस तरह से भिंडी अब लाल हो रही है भिंडी और प्याज दोनों लाल हो गए हैं बिंडी गल भी गई है अब यहां इस स्टेज पे अब हम जो कैप्सिकम सिम्डा मिच काटके रखे हैं उसे भी इसमें डाल देंगे और इसे मिक्स कर देंगे इसी समय अब हम नमक भी स्वादा नुसार इसमें डाल देंगे और इसे मिक्स कर देंगे इसे हम दो मिनट के लिए और भुनेंगे ताकि हमारा सिम्डा मिच भी अच्छे से इसमें भुन जाए प्याज और भिंडी तो भुनी गया है सिम्डा मिच भी भुन जाएगा दो मिनट में अब हम इसमें लगाएंगे अपना स्पेसल तड़का सेजवान फ्राइड राइस मसाला यह मसाला बिंडी के साथ बहुत ही अच्छा लगता है यहां पर मैंने 20 ग्राम का पैकेट लिया है और यह पूरा मसाला इसमें डाल देंगे अभी पहले दो बड़े चम्मच इसमें मसाला स्प्रिंकल करके मिक्स कर देंगे और उसके बाद बचा हुआ सारा मसाला भी इसमें डाल देंगे यह मैंने अच्छे से मिक्स कर देंगे और फिर इसमें बचा हुआ मसाला भी पूरा इसमें डाल देंगे और फिर इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे अब ये चट पटा सेजवान भिंडी बिलकुल रडी है इसे आप गर्मा गर्म लच्छे पराठा रुमाली रोटी चपाती के साथ खाईए ये बहुत ही तेश्टी लगता है अब इसमें मसाला अच्छे से मिल गया है अब हम गैस की फ्लेम आफ कर देंगे और इसे एक सर्विंग डिस में निकाल लेंगे आप इसे जरूर ट्राई कीजिए और बना कर गर्मा गर्म अपने फैमिली फ्रेंड्स को खिलाईए सभी आपकी तारीफ करते नहीं थकेंगे अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक करना ना भूलें और अगर मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से नीचे लाल रंके सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और अपना फीडबैक कमेंट सेक्षन में जरूर दे आपको इसी तरह की और भी टेश्टी और इजी रेसिपी की नोटिफिकेशन चाहिए तो वीडियो की नीचे बेल आइकन को जरूर क्लिक करें आप मेरा फेस्बूक पेज भी फॉलो कर सकते हैं जिसका नाम है हाई फ्लेम्स बाई कंचन सो थैंक यू सी यू नेक्ट वीडियो बाई बाई और कीप कुकिंग